नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है पश्यमी भारत के लोग सदा बहारी फूली के नाम से जाने जाते है विक्शीत देशों में रक्त-चाप स्रवेट की ք खोज से पता चला सदा बहार जाडी में एकसार जादे मातरा में होता है इसलिए यूरोप, भारत, चीन और अमेरिका के कई देसों में इस पौदे की खेती होने लगी है अनेक देसों से इसे खांसी, गले की खरास और फेफणों की चिकिस्ता में इस्तमाल किया जाता है सबसे रोचक बात यह कि इसे मध्मे यानि डायपटीच की बीमारी में भी इस्तमाल किया जाता है विग्यानिकों का ऐसा मानना है कि शदा भाहर में कई ऐसे च्छार होते हैं जो रक्त में सक्कर की मात्रा को नियंतृत करते है मदमे से ग्रस्त वेक्ती के लिए सदा बहार या सदा बहार फूली पौधा बहुत ही लाबदायक होता है। यह कैसे लाबकारी है आईए जानते हैं। सदा बहार की तीन या चार कुमल पत्नियं चबाकर रस चूसने से मदमे यानि डायबटीज के रोग से राहत मिलती है। सदा बहार के पौधों के चार पत्नों को साफ धोकर सुबक खाली पेट चबाएं और उपर से दो घुड पानी पी लें। इससे मदमे मिठता है या प्रयोग कम से कम तीन महीने तक करना चाहिए। आधे कब पानी में सदा बहार के तीन ताजे गुलावी फूल पांच मिनट तक भिगो कर रखें। उसके बाद फूल निकाल दें और या पानी सुबक खाली पेट पीएं। या प्रयोग आठ से दस दिन तक करें। अपनी सुगर की जाच कराएं। यदि काम आती है तो एक सबताम के बाद या प्रयोग पुना दोर आएं। तो इस वीडियो के जरिये हमने आपको बताया कि सदा वहर के फूल से आप अपने मदमे या डायविटीस को कैसे नियंतरित कर सकते हैं या ठीक कर सकते हैं। हमारे द्वारा बताये गए उपाय समधान, बड़े बड़े वैद्यों, एवम आयरुवेदाचार्यों की लिखी गई रचनाओं से लिए गए हैं। आप इन्हें पूरे विश्वास के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उमीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हम से कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परिसानी का हल ढून रहे हैं तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद नमस्कार